ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नीति।
मित्रों, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल एक विशेष श्रृंखला हम चला रहे हैं। उसी विशेष श्रृंखला में आज बात करते हैं दूर-ए-नजफ रत्न पहनने से होने वाले लाभों के बारे में। ज्योतिष शास्त्र में लगभग 200 रत्नों की चर्चा की जाती है, जिनमें से नौ महारत्न और पचासी उपरत्न ही जाने व पहचाने जाते हैं तथा प्राप्त हैं। इन्हीं पचासी उपरत्नों में कुछ विदेशी रत्न हैं, जिन्हें भारतीय रत्न जगत ने मान्यता प्रदान की है। आज हम एक ऐसे ही विदेशी उपरत्न की चर्चा करने जा रहे हैं, जिसे हम दूर-ए-नजफ रत्न के नाम से जानते हैं। हिंदुओं के रत्नों की तरह ही इस्लाम में नगीने धारण किए जाते हैं। पूरी दुनिया में लगभग रत्न एक जैसे ही हैं, परंतु देशकाल परिस्थितियों के हिसाब से उनके नाम अलग हैं। दूर-ए-नजफ एक इस्लामी रत्न है, पर अपने गुणों के कारण यह पूरी दुनिया पर छाया हुआ है। भारतीय ज्योतिषी इसे चंद्रमा का उपरत्न मानते हैं। यह बहुत साफ और स्वच्छ होता है। अंग्रेजी में इसे मूनस्टोन कहते हैं, पर अधिकांश ज्योतिषी इसे अलग तरह का रत्न मानते हैं। वादी ए इस्लाम कब्रिस्तान जो कि इराक में है, वही नजफ शहर है। नजफ शहर में हजरत अली का रोजा भी है। उसी कब्रिस्तान में बारिश का पानी सोखता नहीं है, बल्कि जम जाता है। यही दूर-ए-नजफ रत्न है। यह मिट्टी की ऊपरी सतह पर जगह जगह पड़ा हुआ मिलता है। इसको हर कोई धारण कर सकता है। इसे पहनने से आंखें ठीक हो जाती हैं और आत्मविश्वास बढ़ता है। यह दिमाग तेज करता है। इसे धारण करने से बुढ़ापे का असर कम हो जाता है। यह जितना स्वच्छ होता है उतना ही अच्छा माना जाता है। पानी में डालने पर यह बिल्कुल छिप जाता है, बिल्कुल दिखाई नहीं पड़ता। यही दूर-ए-नजफ रत्न की पहचान भी है। भारत में यह द्रवैनक मणि के नाम से जाना जाता है। इस रत्न का कोई नकारात्मक प्रभाव नहीं देखा गया है, परंतु इसे उन लोगों को ही धारण करना चाहिए जिन्हें मोती धारण करने की सलाह दी गई है। मित्रों।
हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।